प्रदेश सरकार PhD एंफिल की इंक्रिमेंट कॉलेजों में पात्र लोगों को प्रोफेसर पद्दे ने UGC पेस्केल को लागू करने सहित प्रदेश के कॉलेजों में रिक्ट पड़े पदों को भरने की दिशा में कदम उठाए ये मांग हिमाचल प्रदेश कॉलेज राज किय प्रद्यापक संग के प्रदेश अध्यक्ष रामलाल ने धरमशाला में आयोजित प्रैसबार्ता में प्रदेश सरकार से उठाई है प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि कॉलेज प्रिंसिपल की DPC काफे दिनों से लटकी पड़ी है हमारी सरकार से मांग है कि जल्द कॉर्ट मे मामला लाया जाए और अगली सुनबाई के लिए एप्लिकेशन डाली जाए प्रोफेसर की पोस्ट यूजिसी के तर्देनी की मांग है पंजाब में इसे लागू कर दिया गया है हिमाचल के कॉलेजों में पात्र लोग प्रोफेसर की पोस्ट से बंचित है यूजिसी की पेस्केल जो की बाकी राजयों में अक्तूबर 2016 और अक्तूबर 2018 से लागू कर दिया गया है लेकिन प्रदेश सरकार नहीं इसे लागू नहीं किया है सरकार हीमाचल में UGC Payscale को लागू करे, शिक्षा की गुर्मबता को लेकर नई शिक्षा निती में कैसे लागू किया जाएगा, इसके बारे में स्टेक होल्डर्स की राय जानना अवशिक है, तभी प्रभावी डंग से इसका ग्यान बन हो सकते हैं और अर्ली हेरिंग के लिए अप्लिकेशन डाली जाए है, हमारा और जो और मुद्धे हैं हमारी डीपी डीपीसी जो बाकी स्केल्स के लिए है, वो रुकी हुई है और हमारे पीएच डी और एंफिल की इंक्रिमेंट्स जो बाकी राज्यों में UGC की तर्ज पर दी जाती थी उसको इमाचल प्रदेश में एक दस दो हजार चौदा से विड्रॉ कर दिया गया है, उसकी बहाली के लिए प्रमुकता से हमारी माग रहती है और प्रोफेसर की पोस्ट जो है वो बाकी राज्यों में UGC की तर्ज पर पंजाब में भी उसको लागू कर दिया गया है 2010 से अभी तक यहां पर जो है उसको इंप्लिमेट जो एलिजीबल लोग है उनको जो है वो महाविद्याले के अंदर प्रोफेसर की पोस्ट जो है उससे वंचित है इसलिए हमारी सरकार से बार-बार यही अनुरोध है कि वो UGC की तर्ज पर UGC को पूरी तरह से इंप्लिमेंट जो है वो राज्यों के अंदर उसी तर्ज पर किया जाए UGC के pay scales को लेकर के जो एक-एक 2016 से इंप्लिमेंट हो गया है और बाकी राज्यों में लगबग अक्तूबर 2018 में इंप्लिमेंट कर दिया गया है अभी तक राज्यों सरकार में उसको इंप्लिमेंट नहीं किया है हमारी सरकार से अनुरोध है कि हमारे को पंजाब से डी लिकन करके UGC के तरज पर उसको हमारे को pay scale जल्दी से जल्दी इंप्लिमेंट जो है वो यहाँ पर कर दिये जाए और बाकी जो शिक्षा की गुणवत्ता को लेकर जो है वो नई शिक्षा निती को हम किस तरह से जानना और stakeholders की राय जानना उसमें बहुत आवशक है वो तको तभी effective wave में उसको implementation उसका हो सकता है और तभी हम शिक्षा के अंदर अच्छी गुणवत्ता और जिस तरह का जो नई शिक्षा निती है कि हम तक्षिला और नालंदा का example दे रहे हैं वो तब हो सकता है जब शिक् प्रेक्स की जा है